जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes. I hope आप सब बढ़िया होंगे, कुशल मंगल होंगे और जो है अपने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी को आपके आगे बढ़ा रहे होंगे। तो अभी हम पढ़ेंगे आपके मैग्नेटिक, मैग्नेटिक आपके लॉकिंग, मैग्नेटिक लॉकिंग। अच्छा, magnetic locking बोलते हैं इसको। magnetic locking इस क्या है बेसिकली, है ना? magnetic locking बेसिकली है क्या, इसका मतलब क्या होता है? अब देखना, इंडक्शन मशीनों में कम वोल्टता पर रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ चुंबकीय रूप से आपके लॉक हो जाना, है ना, चुंबकीय रूप से लॉक हो जाना magnetic locking कहलाता है। ठीक है, दोबारा बोल रहा हूं कि इंडक्शन मोटर में कम वोल्टता पर रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ चुंबकीय रूप से लॉक हो जाना magnetic locking कहलाता है, है ना। और इस दोष के प्रभाव में आपका जो रोटर है ना वो घूमना, घूमने से मना कर देता है, या यूं समझो कि नहीं घूमता है, वो रूठ जाता है, है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, magnetic locking. अब ये आपको समझ में आ गया होगा कि आपने क्या किया है, आपकी मशीन चलाई हुई है लेकिन आपका रोटर नहीं घूम रहा है, रोटर आपके पास क्या है, इसी एक ही जगह पर आपके स्थिर है। तो अभी ये क्या है, magnetic locking है। और क्यों पैदा हो रहा है, क्योंकि इस वक्त रोटर का जो टीथ है वो स्टेटर के टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक हो चुका है, है ना। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि magnetic locking क्या है, तो आप क्या बोलोगे, magnetic locking पहली चीज तो आपके इंडक्शन मोटर में रेज होती है। कब रेज होती है, बोले एट द, आपके पास क्या है, जब लो वोल्टेज की स्थिति बनती है। क्या होता है इसके अंदर, बोले आपके रोटर टीथ स्टेटर टीथ के साथ चुंबकीय रूप से आपके पास क्या हो जाता है, लॉक हो जाता है। ध्यान रखना, यांत्रिक रूप से लॉक नहीं बोल रहा, लॉक हो जाता है, ठीक है ना। मैकेनिकली मैं आपके कपलिंग नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं मैग्नेटिकली। तो ये आपके पास चुंबकीय रूप से लॉक हो जाता है और इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं magnetic locking, है ना। इसे क्या बोलते हैं हम, magnetic locking. तो चलो हम बात करते हैं इंडक्शन मोटर, फटाफट नोट डाउन करो, है ना। Induction motor, induction motor, induction motor में कम वोल्टता पर, कम वोल्टता, वोल्टता पर, ठीक है ना, इंडक्शन मोटर में कम वोल्टता पर, इंडक्शन मोटर में कम वोल्टता पर rotor teeth, rotor teeth, rotor teeth मतलब दांते हैं, है ना। रोटर आपके पास क्या है, टीथ, ये बेसिकली दांते।
दांते, रोटर टीथ का स्टेटर टीथ, ठीक है ना, रोटर टीथ का स्टेटर टीथ, टीथ मतलब वही दांते, है ना, रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ, के साथ, ठीक है, चुंबकीय रूप से आपके पास क्या है, लॉक हो जाना, चुंबकीय रूप से लॉक हो जाना। तो चुंबकीय रूप से, चुंबकीय रूप से लॉक हो जाना, आपके चुंबकीय रूप से लॉक हो जाना, हो जाना magnetic locking कहलाता है, है ना, magnetic locking कहलाता है, हो जाना magnetic locking, magnetic locking कहलाता है, कहलाता है, magnetic locking कहलाता है। क्लियर। अभी हम क्या बोल सकते हैं, इसके अंतर्गत इस प्रभाव, इस प्रभाव के कारण, इस प्रभाव के कारण रोटर घूम नहीं पाता है, है ना, रोटर घूम नहीं पाता है, रोटर घूम नहीं, घूम नहीं पाता है। इस प्रभाव के कारण रोटर घूम नहीं पाता है, या यूं समझो कि भाई रोटर घूमने से मना कर देता है, है ना, रोटर घूम नहीं पाता है मतलब रोटर आपके घूमने से मना कर देता है। क्लियर। तो ये आपके पास क्या है, magnetic locking. अब देखो magnetic locking आपके रेज हो गया। अभी magnetic locking के निवारण के लिए आप क्या करोगे, है ना, magnetic locking दोष पैदा तो हो गया, लेकिन आपके क्या है, निवारण क्या करोगे। तो निवारण में देखना आप क्या करते हो, कुछ नहीं करोगे। आपने क्या करना है, आपने देखा होगा मैग्नेटिक आप जब भी हम आपके वाइंडिंग कर रहे थे, है ना, तो उसमें क्या कर रहे थे, शॉर्ट बाई वन पिच। सपोज सब समझना, देखो जैसे कि मान लो आपके बारह बारह खांचे हैं हमारे पास, बारह खांचे हैं, है ना, बारह खांचों में अगर मैं आपके एक, एक आपके स्लॉट छोड़ दूंगा, मैं one pitch short one short pitch winding करूंगा और एक आपके जो स्लॉट है वो छोड़ दूंगा, तो इस्तेमाल कितने होंगे, ग्यारह। चलो अभी हम बात करते हैं कि मान लो हमारे पास चौबीस खांचे हैं, चौबीस खांचे से मतलब है आपके पास क्या है, स्लॉट्स है, और मैं इसको short by one, short by आपके वन स्लॉट करता हूं, है ना, एक शॉर्ट, एक आपके स्लॉट से शॉर्ट करता हूं, तो अभी इस्तेमाल होने वाले स्लॉट्स कितने होंगे, वेरी गुड, तेईस। चलो अभी बात करते हैं कि मान लो आपके पास कितने हैं, अड़तालीस है, है ना, कितने स्लॉट्स हैं, मान लो आपके पास क्या है, अड़तालीस स्लॉट्स हैं। तो अड़तालीस स्लॉट के अंदर आपके अड़तालीस स्लॉट्स के अंदर अगर मान लो आप एक शॉर्ट, एक स्लॉट से वाइंडिंग शॉर्ट करते हो फिर वाउंड करते हो तो कितने इस्तेमाल होंगे? वेरी गुड, सैतालीस। अच्छा इनको देखो, ये वास्तव में है क्या, इनको देखिए आप, है क्या चीज ये? हाँ हाँ, प्राइम नंबर दिख रहे कि नहीं दिख रहे? आप बताओ, तेईस में केवल तेईस का ही भाग जाता है? वेरी गुड, शाबाश। ग्यारह में केवल ग्यारह का जाता है, अरे वाह। सैतालीस में बोले हाँ गुरुजी सैतालीस किसी की टेबल में नहीं आता, सैतालीस में केवल सैतालीस की टेबल का ही भाग जा सकता है, इसका मतलब ये प्राइम नंबर है। तो हम क्या कर सकते हैं कि स्टेटर टीथ को प्राइम रख, सॉरी रोटर टीथ को प्राइम रखकर जो है magnetic locking को रोक सकते हैं, है ना। अभी देखना, आपको बताया था कि भी शॉर्ट पिच वाइंडिंग से क्या होता है, बोले कॉपर की बचत होती है। शॉर्ट पिच वाइंडिंग से क्या होता है, बोले कॉपर की बचत होती है। और भी कारण होते हैं, तभी और कारणों में हमारे पास एक कारण और आ चुका है, है ना। और कारणों में हमारे पास एक कारण और आ चुका है कि शॉर्ट पिच वाइंडिंग करने से हमारे पास ये magnetic locking जो है वो रेज नहीं होगी, है ना। ये जो आपके पास क्या है, रोटर टीथ है, वो स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक नहीं होगा, है ना। आपके पास क्या है, वहां पर अवरुद्ध नहीं होगा। तो हम क्या बोल सकते हैं कि रोटर टीथ को स्टेटर टीथ की तुलना में प्राइम रखकर, है ना, हम क्या बोल सकते हैं आपके पास रोटर टीथ को स्टेटर टीथ की तुलना में प्राइम रखकर। <clears throat> चलो अभी आप देखना, यहां पर आपके स्लैश करके लिख दो, इसे, इससे है ना cogging, इससे आपके पास क्या है, cogging ही कहते हैं, कहते हैं। क्लियर। ये मैंने इधर की तरफ इसको, चलो cogging और क्राउलिंग दो चीजें हम पढ़ते हैं, है ना। तो magnetic locking बेसिकली cogging है। हाँ तो हम क्या बात करेंगे, हाँ हाँ, तो इसके अंदर लिखना कि आपके पास क्या है, निवारण, स्लॉट्स को, स्लॉट्स को प्राइम, प्राइम रखकर, है ना, cogging स्लैश magnetic locking, है ना, cogging slash magnetic locking, cogging slash magnetic locking को दूर किया जा सकता है, है ना, को, को दूर किया जा सकता है, है ना, को दूर किया जा सकता है।
चलो, है ना, फटाफट उतारो। तो आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है वो क्या हो सकता है कि भाई बेसिकली आपके पास क्या है, magnetic locking के अंतर्गत क्या प्रभाव उत्पन्न होता है, बोले रोटर नहीं घूमता। दूसरा आपसे क्या बात कर सकता है कि magnetic locking किसमें पैदा होती है, बोले इंडक्शन मशीनों में। इसके अलावा आपसे बोल सकता है कि भाई आपके जो है इसके आ, मतलब बेसिकली magnetic locking क्यों उत्पन्न होती है, तो बेसिकली magnetic locking रोटर आपके पास टीथ के स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक हो जाने के कारण पैदा होती है, है ना। इसके अलावा आपके निवारण, तो बोले नंबर ऑफ स्लॉट्स आप प्राइम जो रखते हो ना, शॉर्ट बाई वन पिच करते हो वाइंडिंग के अंदर, तो वो बेसिकली आपके पास इसलिए किया जाता है कि आपके इस तरीके के दोष पैदा ना हो। I hope आप लोगों ने उतार लिया होगा। और अगर आज की क्लास में आप अभी तक बने हुए हो और क्लास आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़िएगा और हाँ, याद जरूर करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।